हेलो गाईज माई नेम ही शिवानी कशप अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना और अगर आप मेरी वीडियो से बहुत पहले से जुड़े हैं तो थैंकियो सो मच्छ आपकी वीडियो में मैं आप सभी को बहुत सारे स्टाइल बताने वाली हूँ सूट के ओपर आप दुपट्टे को किस तरीके से वेर कर सकते हैं बहुत ही सारे स्टाइल होने वाले हैं दस स्टाइल मैं आपको बताने वाली हूँ किसी भी सूट के ओपर आप इस तरीके से दस यह दूपट्टे को ड्रैप कर सकते हैं तो चलिए वीडियो अच्छी लग जाए तो फ्लीज वीडियो को लाइक कमेंट शेर करना विल्कुल भी मत भूलेगा तो चलिए शुरू करते हैं लेट्स के स्टार्डेड ओके तो मैंने यहाँ पे ब्यूटिफूल सा येलो सूट प्लासो सूट वेर किया हुआ है फर्स टाइल के लिए आपको फर्स एंड से प्लीट बनाना स्टार्ट करना है यह सबी जो मैं दुपट्टा स्टाइल बताने वाली हुआ या आप किसी भी सूट पर वेर कर सकते हैं तो फर्स टाइल के लिए आपको इस तरीके से प्लीट बनाने नहीं है जो मैं यह स्टाइल बताने वाली हूँ यह है रेडी यह आप नॉर्मल डेली बेसिस पर वियार कर सकते हैं ओकी नौ दूसरे स्टाइल के लिए आपको दुपट्टे की प्लीट बनाना स्टार्ट करना है जितना लेंथ आपको आगे की साइड चाहिए उतनी लेंथ की अकॉर्डिंग आपको प्लीट की लेंथ चाहिए तो यहाँ पर प्लीट बना लिए है मैंने और मुझे जितनी लेंथ चाहिए उस इतना लेंथ आपको रखना है इतना अच्छा लगता है इस वारे स्टाइल में तो आपको इसको आगे की साइट से रखना है शोल्डर पे और पिन अप कर लेना है शेफटी पिन से नाव दूसरे एंड को लेना है आप इसको प्लाजो के अंदर की साइट टकिन कर लिजिए सिंपल सा है सेफटी पिन से कोई सेक्यूर करने की जुरत नहीं यह निकलेगा नहीं एंड ट्रस्ट मी यह बहुत ही अमेजिंग लगता है ओकी नाव थर्स टाइल के लिए आपको दुपट्टे के कोर्नर्स को मिला लेना है और इस से एक length measure हो जाती है और इस तरीके से आपको पकटना है दुपट्टे को and आगे की साइट से नाप लेना है शोल्डर and neck की साइट से तर आपको दोनों एंड को इस तरीके से आपको शोल्डर पर पिन अप कर लेना है ट्रस्ट मी यह तब ही अच्छा लगता है जब इसकी पीछे की साइज से लेंथ इक्वल हो और यह बहुत अमेजिंग लगता है सिंपल है सोवर है और बैस्ट है ओकी नव फोल्ड स्टाइल के लिए आपको इस तरीके की बॉर्डर दुपट्टे पे ज़्यादा अच्छा लगेगा सिंपल है बट इस तरीके से बॉर्डर पे अच्छा लगेगा यह आपको फोल्ड कर लेना है और इस तरीके से फोल्ड कर लेना है कि इसका बॉर्डर अच्छे से शो हो और इकोली आप इसको सेफटी पिन से भी पिन अप कर सकते हैं बीच की साइट से कि आपके दुपट्टा जो है वो इधर उधर से इसका बॉर्डर मुर्णना जाए तो यह बहुत ही सिंपल सा सोवर सा पजामी सूच पर भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है ओके तो नेक्स्ट स्टाइल के लिए आपको पट्टे के दोनों कॉर्नर के एंड को कुछ इस तरीके से पकड़ लेना है यह हो गया है आपका मिड़ पार्ट तो आपके इसके मिडल पार्ट को शोल्डर पे कर लेना है सेफटी फिन से सिक्यूर यह किसी भी सूट पे आप वेर कर सकते हैं यह लहंगे के उपर भी अच्छा लगता है बट इसको लेने का तरीका आना चाहिए आपको इसको हाथ पे चुन्नट की तरीके से जो चुन्नटे होती न प्लीट इस तरीके से आपको पकड़ लेना है और यह बहुत ही अमेजिंग लगता है ओके नाओ नेक्स दुपट्टे स्टाइल के लिए आपको दुपट्टे के दोनों कॉर्नर्स को आपको सेफटी फिन से सिक्यूर कर लेना है और कुछ इस तरीके से आपको शोल्डर पे पिन अप कर लेना है मैंने सेफटी फिन से सिक्यूर नहीं किया है क्योंकि मुझे नहीं लगती है अगर आपको कर चाहें तो आप कर सकते हैं तो यह ब्यूटिफूल सा स्टाइल रेडी है आई होब लाइक इस तरीके से जो इदुपट्टा आपका नीचे की साइड है इसको आपको शोल्डर पे इस तरीके से पिन अप कर लेना है एक इस तरीके से हाथ पे होल्ड कर लेना है यह कुछ क्या सिप्फेरेंट हो जाता है यह दुपट्टा स्टाइल उसपे जाधा अच्छा लगता है जिसका दुपट्टा थोड़ा हैवी हो जैसे मेरा दुपट्टा फोड़ा प्रिंटेड है तो यह ज्यादा अच्छा दिख रहा है So I hope आपको यह वाला style भी उतना ही पसंद आया है Now 8 style के लिए मैं आपको बताने वाली हूँ यह जो हमने safety pin से secure किया था ends को यह आपको neck पर लेकर जाना है and कुछ इस तरीके से border को आगे की side से equally लगा देना है मतलब उसको set कर लेना है and trust me यह style बहुत अच्छा लगता है इसके border जितना अच्छा दुपट्टे का border होगा उतना अच्छा style लगेगा and आपको इसमें कुछ 3-4 safety pin का use करने की जुरत नहीं है and यह plazo suits के ओपर बहुत ही प्यारा लगता है now next style के लिए जो style होने वाला है यह पंजाबी सूट जो होते है ना सलवार सूट यह उन पर बहुत ही प्यारा लगता है तो उसके लिए आपको क्या करना है दुपट्टे की इस तरीके से आपको pleats बना लेनी है and दुपट्टे की जो आप length है आप इस तरीके से देख सकते हैं दूसरे हाथ की आप help लेके इस तरीके से pleats बनाके आप आगे की side से आपको shoulder पे कर लेना है safety pin से secure इस तरीके से आपको safety pin से secure कर लेना है थोड़ा सा पीछे की साइड लगाना जिससे कि आपका जो कॉर्णर है दुपटे का वो ज्यादा बुरा ना लगे आगे की साइड तो ये बहुत ही प्यारा लगता है स्टाइल और पंजाबी सूट पे तो बहुत ही अमेजिंग लिखता है लास्ट पर्टऊ स्टाइल के लिए आपको उसी पल्ले के कॉर्णर को आपको हाथ पे कोई बैंगल से बैंगल पर सकते हैं सेफटी बिन से बट अदवाइस कुछ नहीं आपने वेर किया वाए तो आप सिंपल इस तरीके से हाथ में सेफटी बिन से सीफटी बिन से स्कते हैं त्रस्ट मि यह बहुत ही अमेजिंग लगता है I hope guys आपको इस सारे के सारे स्टाइल बहुत ही अच्छे लगे हैं और आपको मैं अच्छे रखते हूं मेरे चैनल, मेरी वीडियो सारे आपको बहुत ही हल्प करते हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलेगा चैनल को सब्सक्राइब और बेल एकन देवान भी मत भूलेगा थैंक्स फो वाचिंग टेक केर